दोस्तों, इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि खाली पेट लहसुन खाने के क्या फ़ायदे हैं। लहसुन हमें कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए, और इसे खाने के सारे फ़ायदे इस वीडियो में शेयर करूंगी। भुना हुआ खाएं, कच्चा खाएं, शहद के साथ खाएं या पानी में उबाल कर खाएं, ताकि आपको इसका भरपूर फ़ायदा मिल सके। लहसुन, गार्लिक, कच्चा लहसुन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। छोटी मोटी बीमारियां, सर्दी, खांसी, कफ से हमें राहत दिलाता है। बलगम की समस्या है दोस्तों, कच्चा लहसुन खाना शुरू करें, कफ की समस्या बिल्कुल ही दूर होगी। लंबे समय से गले में दर्द है, बहुत ज़्यादा खांसी है, सर्दी है, एक कली, केवल एक कली कच्चे लहसुन की आप खा लें। वैसे तो दोस्तों इसकी क्वांटिटी इस तरह से होना चाहिए, यदि आप यंग एज के हैं, मतलब आप 20 से 30 वर्ष के हैं, तो आप कम से कम 2 से 3 कली लहसुन भी खा सकते हैं। परंतु आप 40 वर्ष से ऊपर हैं, 40 से 60 वर्ष के हैं, तो केवल आप एक कली लहसुन का ही इस्तेमाल करें। आप कच्ची भी खा सकते हैं, आप इसे भून कर ड्राई रोस्ट करके भी खा सकते हैं। बहुत से लोगों को लहसुन की स्मेल पसंद नहीं होती है, वे कच्चा खाना पसंद नहीं करते हैं, तो वे चाहें तो इसे कच्चा भी खा सकते हैं। जिन्हें गैस की एसिड बनने की परेशानी है दोस्तों, उन्हें भी इसे ज़रूर खाना चाहिए। पेट से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को ख़त्म करता है लहसुन का सेवन। पेट में के कीटाणुओं को मारने में मदद करता है। जिन्हें बीपी है, आजकल तो ब्लड प्रेशर बहुत ही कॉमन सा हो गया है दोस्तों, हाई बीपी वालों को भी 1 से 2 कली लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। अभी ठंड का मौसम है तो आप लोग 2 कली लहसुन भी खा सकते हैं, परंतु गर्मी के मौसम में केवल 1 कली लहसुन ही खाएं। गार्लिक जो होता है लहसुन, इसकी तासीर बहुत गर्म होती है दोस्तों, इसलिए मैंने 1 कली खाने बोला है। और जिन लोगों का शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जिनकी तासीर गर्म होती है, कई व्यक्तियों की तासीर बहुत गर्म होती है। गर्म तासीर का मतलब है यदि आपके हाथ पैरों, हाथ पैरों में के तलवों में से बहुत ज़्यादा पसीना आता है, आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, इसका मतलब आपका शरीर गर्म तासीर वाला है, उन्हें लहसुन नहीं खाना चाहिए या कम क्वांटिटी का खाना चाहिए या फिर बीच-बीच में गैप कर कर खाना चाहिए। किसी भी चीज़ को हमें कंटिन्यू नहीं खाना चाहिए। आपने 5-6 दिन खाया, एक दिन का गैप कर दिया, उसके बाद फिर से आप इसे खा सकते हैं ऐसे। साथ ही साथ दोस्तों जो लहसुन होता है ये हमारे बीपी को कंट्रोल करता है, ऐसा कहा जाता है दोस्तों। कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी बचाव करता है। कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है लहसुन का सेवन। लंग कैंसर से भी बचाता है। दांत के दर्द में बहुत फायदेमंद है दोस्तों। यदि आपके दांत में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, दांत में कीड़ा है, चाहे किसी भी कारण आपके दांत में मान लीजिए इन्फेक्शन है, दर्द है, आप लहसुन को इस तरह से कुचल कर, काट कर दो दांतों के बीच में दबा लें। जिस दांत में आपको बहुत ज़्यादा दर्द है और थोड़ी देर दबा कर रखें। आप देखेंगे लहसुन में जो पोषक तत्व होते हैं, जो विटामिन्स होते हैं, जो मिनरल होते हैं दोस्तों, वे लगने से हमारे दांतों के अंदर तक जाने से दोस्तों तुरंत ही हमारे दांत का दर्द हमें राहत दिलाता है, दांत के दर्द से लहसुन। इसके अलावा दोस्तों जिन्हें ब्लड क्लॉटिंग की समस्या है उन्हें कच्चा लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। आजकल तो ये भी परेशानी बहुत ज़्यादा हो गई है। खून को पतला करता है लहसुन का सेवन। तो आप एक कली लहसुन खाएं, इस तरह से आप बारीक बारीक काट लें और जैसे दवाई खाते हैं ना गोली, वैसे निगल लें। आप चाहें तो इसे निगलने के बाद गर्म पानी पिएं, हल्का गर्म पानी ज़रूर पिएं, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिएं। अगर आप शहद के साथ लहसुन का सेवन करते हैं, एक चम्मच शहद में एक से दो कली लहसुन की बारीक काट कर डालते हैं, खाते हैं, आपका वज़न बहुत तेज़ी से कम होगा दोस्तों। जो लोग वज़न को कम करना चाहते हैं ना, शहद के साथ लें। जो हार्ट पेशेंट हैं उन्हें भी लहसुन का सेवन ज़रूर करना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है लहसुन का सेवन, ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है, इसीलिए तो दिल की बीमारी जिन्हें उन्हें ज़रूर खाना चाहिए। और शहद के साथ भी खाएं आप और ऊपर से एक गिलास हल्का गर्म पानी पी लें। तेज़ी से फैट बर्न होगा, मोटापा कंट्रोल में आने लगेगा। बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं तो ज़रूर ट्राई करें। मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, हमारे हाजमे को दुरुस्त करता है। तो कई तरीके बताएं आपको, शहद के साथ बारीक काट लें, गर्म पानी के साथ ले लें, या इस तरह से इसे गैस पर रख लें, थोड़ा भून लें। भुना हुआ लहसुन थोड़ा खाने में भी अच्छा लगता है और हमारे मुंह से बैड स्मेल भी नहीं आती है और अच्छा लगता है। आप इसे आसानी से खा सकते हैं। तो लहसुन किसे नहीं खाना है, अब आप ये भी सुन लीजिए। जिनका बीपी लो है, जिनका बीपी बहुत कम रहता है, उन्हें लहसुन नहीं खाना चाहिए। जिनका लीवर बहुत कमज़ोर है उन्हें भी लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों जिन्होंने अभी अभी सर्जरी कराई है उन्हें भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि लहसुन खाने से खून पतला होता है, इस बात का ध्यान रखें। तो जो जिन्होंने अभी अभी सर्जरी कराई है बस वे ना लें, और बाकी लोग ज़रूर लें दोस्तों। कच्चे लहसुन का सेवन ज़रूर करें। हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं, सब्ज़ी में डालते हैं, दाल में डालते हैं, ग्रेवी में डालते हैं, परंतु हमें कच्चा लहसुन खाना चाहिए। इन सभी चीज़ों में लहसुन पक जाता है, कुक हो जाता है, तो हमें उसका उतना फ़ायदा नहीं मिलता जितना कि कच्चा लहसुन खाने से फ़ायदा मिलता है। आप लोग चटनी बनाकर खाएं, आप जैसे गोली खाते हैं वैसे ही बारीक काट कर निगल लें। जो तरीका आपको ज़्यादा बेस्ट लगे उस तरीके से आप इसे खाएं, परंतु इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है, मैंने बताया ना आपको, ये वाली जो परेशानी है वो भी जाती है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है दोस्तों, बस उसे अभी नहीं लेना चाहिए इस समय, क्योंकि बहुत गर्म होता है। और साथ ही साथ दोस्तों इसे आप लेंगे ना, इसमें एंटीबैक्टीरियल इतने सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, तो सर्दी जुकाम वाली परेशानी दूर होती है। पेट में यदि कीड़ा है तो भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है, पेट के कीटाणुओं को ख़त्म करता है।
और इसे लेने से आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी। हमारे शरीर को डिटॉक्स करता है, हमारे शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालता है लहसुन का सेवन। और शहद और लहसुन भी ले सकते हैं आप, जैसा मैंने बताया, चर्बी को तेज़ी से पिघलाता है और हाजमे को दुरुस्त करता है। इसे खाने से हमें एनर्जी मिलती है। जो लोग जिम जाते हैं, उन्हें भी अपने मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक से दो कली लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। वे लोग जो यंग एज के हैं, दो से तीन कली लहसुन भी खा सकते हैं। यदि लहसुन की कली बड़े साइज़ की तो दो कली खाएँ, अगर छोटे छोटे साइज़ की लहसुन की कली है, तीन कली लहसुन भी खा सकते हैं। यहाँ पर कुछ गार्लिक का छिलका उतारने के बाद मैंने तवे के ऊपर रख दिया, इसे थोड़ा सा भून लें। इस तरह से भी भून सकते हैं आप। गैस पर डायरेक्ट भूने छिलके सहित या फिर इस तरह से भी आप ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। तो खाने में भी अच्छा लगेगा, आपसे खाते भी बन जाएगा। आप चाहें तो कुछ लहसुन को भून कर डिब्बी में स्टोर कर लें ताकि आप रेगुलर छः से सात दिन इसे खाते रहें। फिर चाहें तो बीच में एक दो दिन का गैप करके फिर से कंटिन्यू करें। तो इस तरह से इसे पलटाती जा रही हूँ और इस तरह से इसे सेकती जा रही हूँ। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और सुबह लेंगे, खाली पेट लेंगे ना तो आपको और भी फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। सुबह उठें, फ्रेश होने के बाद आप एक से दो कली लहसुन को काट कर भून कर जो तरीका अच्छा लगे, शहद के साथ जैसा अच्छा लगे लें और ऊपर से गुनगुना पानी पी लें। आप देखेंगे आपके लिए ये इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों, बहुत ही हेल्पफुल है ये। तो आप इसे ज़रूर अपने डाइट का हिस्सा बनाएं, इसे ज़रूर लें। डायबिटीज़ वालों के लिए फ़ायदेमंद है, हाई बीपी वालों के लिए, कैंसर के पेशेंट के लिए, सर्दी जुकाम के लिए सारी चीज़ें शेयर की है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसे ज़रूर।